असलाम लेकुम and welcome back to my channel आज मैं बना रही हूं जीरा चावल और इसका best combination दाल के साथ होता है especially आचार और अगर आपने मेरे चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा यहां पर मैं देख जी मैं डाल रही हूँ ओल तीन टेबिल स्पून फ्लीम मैं ने मीडियम रखी हुई है और अब मैं इसमें डालने जा रही हूँ जीरा जीरा मैं डाल रही हूँ उसमें एक टीस्पून जीरा डाल देने के पाद अब यहां पर मैं इसमें डाल रही हूँ ए और अगर आपको इसका फ्रीवर नहीं पसंद तो आप इसको स्किप कर सकते हैं और अब मैं इसको फ्राय करूंगी जब तक इसमें से अच्छी खुश्बू आने लगे फ्राय कर देने के बाद यहां पे मैं इसमें डाल रही हूं डीड गिलास पानी अब इसमें जाएका नमक हसपे जाएका नमक को मैं मिक्स करके अब मैं यहां पे वेट करूंगी जब तक कि इसमें इक उबाल आजाए यहां पर पाइनी पॉर्ट हो चुका है तो अब यहां पर मैं इसमें डाल रही हूं चावल चावल में दो कब साफ करके भीगो कर रखे थे 10-15 मिनट तक मैंने चावलो को भीगो दिया था चावलो की बाद अब मैं यहां पर फिर से वेट करूंगी जब तक कि इसका पानी अल्मोस्ट सूख जाया यहां पर आप देख सकते हैं कि इसका पानी अल्मोस्ट सूख गया है तो यह दम के स्टेज़ में आ गया है और अब मैं इसको दम लगाने डगी हूँ बॉइलिंग के टाइम मैंने इसकी फ्लीम जो है वो हाय कर दी थी और अब मैं इसकी फ्लीम जो हूँ वो लो कर दूँगी आप यहाँ पे देख भी सकते हैं कि मैंने कितनी लोकी हुई है दम लगाने के बाद चावल हमारे रेडी हैं और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यह कितने अच्छी खिले-खिले बने हैं तो आप मैं इसको डिशाओट करूँगी अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दे और अगर आप मेहंदी में इंट्रस्टेट हैं तो मेरे दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा थैंक ये वर वाचिं इस वीडियो अलाहाफिज